दोस्तों सैमसंग की 2021 की latest budget 4K QLED smart TV series Indian market में जल्द ही लॉन्च होने वाले हैं और यहां पर हमें बहुत से नए QLED TV series देखने मिलेंगे। वेल, दोस्तों आज की इस वीडियो में यहां पर हम बात करने वाले हैं इस साल के सबसे सस्ते entry level QLED smart TV series Samsung Q60A की। जी हाँ दोस्तों, ये जो Q60A वाला मॉडल है ये पिछले साल मिलने वाले Q60T का सक्सेसर होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम इस टीवी के बारे में डिटेल में जानेंगे, स्पेक्स के बारे में भी यहाँ पर हम डिटेल में जानेंगे और इसी के साथ कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी डिस्कस करेंगे जिनके बेसिस पर आपके लिए डिसीजन लेना ईजी हो जाएगा कि क्या ये टीवी आपके लिए सही ऑप्शन है या फिर नहीं। इसी के साथ वीडियो के एंड में हम इस वाले मॉडल को पिछले साल के मॉडल के साथ भी कंपेयर करेंगे और बताएंगे कि आपके लिए दोनों में से कौन सा बेटर ऑप्शन है। तो इन शॉर्ट वीडियो पूरी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। इसी के साथ अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अगर आप मेरे वर्क को अप्रिशिएट करना चाहते हो और मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट कीजिए और Tech Start फैमिली के साथ जुड़ जाइए। मेरे लिए इतना ही काफी है। आइए चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, सैमसंग की ये नई सीरीज इस साल की budget entry level 4K QLED smart TV series होने वाली है। इनकेस अगर आपका बजट आपको अलाउ करता है और आप थोड़ी बेटर पिक्चर क्वालिटी और बेटर परफॉर्मेंस चाहते हो तो उस केस में आप इस साल के Q70A और Q80A को भी कंसिडर कर सकते हो। ये भी इस साल के लेटेस्ट टीवीज है, इन पर भी वीडियो मैं चैनल पर जल्दी लाने वाला हूं। वेल, आज का जो फोकस है वो है Q60A पर। तो इस सीरीज के अंदर टोटल आपको पांच वेरिएंट्स देखने मिल जाते हैं, 43 inch, 50 inch, 55 inch, 65 inch और 75 इंच के स्क्रीन साइजेस के साथ। वेल दोस्तों, जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूं अभी तक ये टीवीज इंडियन मार्केट में नहीं लॉन्च हुए हैं, तो इनकी प्राइसिंग का आइडिया मुझे अभी तक नहीं है, लेकिन इन टीवीज की प्राइसिंग और इन टीवीज की बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो एक बार नीचे डिस्क्रिप्शन भी जरूर चेक कर लेना। तो चलिए अब यहां पर हम नजर डालते हैं इस टीवी के डिटेल स्पेसिफिकेशंस पर। तो यहां पर दोस्तों सैमसंग की ये नई टीवी VA ELED panel के साथ आती है। जी हाँ, यहां पर हमें एज एलईडी बैकलाइटिंग देखने मिल जाती है। ये जो टीवी है ये 10 बिट पैनल के साथ आती है with 60 hertz native refresh rate. और अगर इस टीवी की ब्राइटनेस की बात करी जाए तो अकॉर्डिंग टू ratings.com अगर आप इस टीवी में एचडीआर कंटेंट देखते हो तो उस दौरान इस टीवी की पीक ब्राइटनेस 470 निट्स तक चली जाती है। और जब आप इसमें एचडीआर कंटेंट देखते हो तो उस केस में इस टीवी की ब्राइटनेस 490 टू 500 निट्स तक चली जाती है। तो इन शॉर्ट बोल सकते हैं कि यहां पर आपको इस टीवी में 450 टू 500 निट्स की ब्राइटनेस देखने मिल जाती है, जो कि मेरे हिसाब से पिछले साल वाले मॉडल से थोड़ी सी बेटर है और यहां पर आपको अच्छी खासी ब्राइटनेस देखने मिल जाती है।
इसी के साथ यहाँ पर हमें 4500 टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशियो देखने मिलता है। इसका मतलब ये है कि इस टीवी में जो डार्क सीन्स की परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छी होने वाली है। ब्लैक्स यहाँ पर आपको और भी डीप देखने मिलने वाले हैं। वेल दोस्तों, यहाँ पर हमें इन टीवीज में लोकल डिमिंग का सपोर्ट नहीं देखने मिलता है। मेरे हिसाब से अगर इसमें लोकल डिमिंग का सपोर्ट होता तो डेफिनेटली जो ब्लूमिंग इफेक्ट है वो इस टीवी का कम हो जाता और जो डार्क सीन्स की डिटेल्स है वो भी और अच्छी देखने मिलती। लेकिन जैसे कि आपको पता है सैमसंग के कुछ अपर सीरीज भी है और अगर सैमसंग सारे फीचर्स एक ही सीरीज में दे देगा तो बाकी सीरीज कैसे सेल होंगे। तो ये जो लोकल डिमिंग है, फुल अरे बैकलाइटिंग है, ये आपको सैमसंग के कुछ अपर सीरीज में देखने मिल जाती है। तो ऑब्वियसली अगर आपको इंप्रूवमेंट चाहिए तो डेफिनेटली आपको थोड़े और पैसे पे करने पड़ेंगे। वेल यहाँ पर अगर हम बात करें अदर फीचर्स की तो ये सैमसंग एक QLED tv है और QLED TVs में हमें कलर्स काफी अच्छे देखने मिलते हैं। 100% कलर वॉल्यूम यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है और रियली में सैमसंग के QLED TVs की जो कलर्स हैं वो काफी अच्छे देखने मिलते हैं। डिफरेंट शेड्स ऑफ कलर्स ये टीवी जो है प्रोड्यूस कर सकती है। और अगर हम बात करें इस टीवी की PQI की, यानी पिक्चर क्वालिटी इंडेक्स की, ये बेसिकली सैमसंग यूज करता है अपनी टीवीज की ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी को रेट करने के लिए। तो यहाँ पर आपको इस टीवी में 3100 की PQI देखने मिल जाती है, जो कि मेरे हिसाब से इस प्राइस पॉइंट में, इस रेंज के हिसाब से काफी अच्छी निकल कर आती है। यहां पर आपको ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी काफी अच्छी मिलने वाली है। इसके अलावा यहां पर हमें मोशन एनहांसर का भी सपोर्ट दिया गया है, जो कि मोशन ब्लर को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। इस टीवी में लाइट सेंसर भी दिया गया है, जो कि रूम की लाइटनिंग कंडीशन के अकॉर्डिंग टीवी की ब्राइटनेस को एडजस्ट करता है। यहाँ पर हम पिक्चर इंजन की बात करें, पिक्चर प्रोसेसर की बात करें, तो इस बार यहाँ पर आपको क्वांटम 4K लाइट प्रोसेसर देखने मिलता है, जो कि सैमसंग का इस साल का लेटेस्ट प्रोसेसर है, स्पेसिफिकली अपने QLED 4K smart TV series के लिए। तो यहाँ पर हमें अपस्केलिंग भी काफी अच्छी देखने मिलती है। स्पेशली मैंने सैमसंग के टीवीज को यूज करा है, चाहे उनकी बजट टीवीज हो या फिर प्रीमियम टीवीज हो, आपको अपस्केलिंग काफी अच्छी देखने मिलती है। वेल इस टीवी के व्यू एंगल्स की बात करी जाए तो जैसे आप सभी को पता है वीए पैनल्स के जनरली व्यू एंगल्स उतने अच्छे नहीं होते हैं as compare to IPS panel, लेकिन वीए पैनल होने के बावजूद भी इस टीवी में आपको व्यू एंगल्स काफी अच्छे देखने मिल जाते हैं। तो मोस्टली अगर आप टीवी को फ्रंट से ही देखते हो या फिर स्लाइटली थोड़े एंगल से देखते हो तो उस केस में कोई भी कलर यहां पर आपको फेड आउट होता हुआ नहीं देखने मिलने वाला है। लेकिन अगर आप 40 डिग्री या फिर उसके अबाव जाते हो तो डेफिनेटली आपको कलर लॉस देखने मिलने वाला है। तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि आप मोस्टली अगर आप फ्रंट से ही टीवी देखते हो, ज्यादा एक्सट्रीम नहीं जाते हो, तो उस केस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है कि भाई मुझे एक्सट्रीम एंगल पर भी अच्छी व्यू एंगल्स चाहिए तो डेफिनेटली उस केस में आपको आईपीएस पैनल चूज करना चाहिए। साउंड डिपार्टमेंट की बात करी जाए तो इस टीवी में आपको 10 10 वॉट के दो स्पीकर्स देखने मिल जाते हैं, जहां पर हमें डॉल्बी डिजिटल प्लस का भी सपोर्ट देखने मिलता है। इसी के साथ दोस्तों पिछले साल के मुकाबले इस टीवी में आपको कुछ नए फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि यहां पर हमें OTS लाइट का सपोर्ट देखने मिल जाता है। ये फीचर बेसिकली कुछ इस तरीके से काम करता है। सपोज मान लीजिए मेरे इस टीवी में कोई ऑब्जेक्ट, सपोज एक कार है जो कि लेफ्ट टू राइट जो है मूव कर रही है, तो मुझे साउंड भी कुछ इस प्रकार सुनाई देगी, जो साउंड है वो भी लेफ्ट टू राइट मूव करेगी। बेसिकली ये जो फीचर है ये आपको एक three D surround sound effect provide कराने वाला है। इसी के साथ दोस्तों इन नए टीवीज में आपको क्यू सिम्फनी का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है। तो अगर आप सैमसंग के कुछ सिलेक्टेड साउंड बार लेते हैं तो उस केस में आप अपने टीवी के स्पीकर्स को और साउंड बार के स्पीकर्स को साइमल्टेनियसली यूज कर पाएंगे। इसके मदद से क्या होगा कि पहले तो साउंड की आउटपुट काफ़ी बढ़ जाएगी और साउंड की जो ओवरऑल इफेक्ट है वो यहाँ पर वो काफ़ी अच्छी मिलेगी। तो बेसिकली ये जो नया फीचर है Q symphony and OTS lite, ये काफ़ी ज़्यादा एनहांस करने वाला है आपके ऑडियो एक्सपीरियंस को। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करी जाए तो सैमसंग की टीवी है तो यहाँ पर हमें टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है। टाइजन का यहाँ पर आपको लेटेस्ट वर्जन देखने मिलता है और यहाँ पर पिछले साल के मुकाबले कई चीज़ें इंप्रूव करी गई हैं और यहाँ पर आपको कुछ छोटे छोटे फीचर्स भी ऐड ऑन करके मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पर एक ऑप्शन मिलता है जहाँ पर अपने घर के आईओटी डिवाइसेस को ऐड करके आपके टीवी के थ्रू ही कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा इस टीवी में आपको तीन तीन वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट मिल जाता है, एलेक्सा, बिक्सबी एंड गूगल। तो आप तीनों का मजा ले सकते हैं, एट अ टाइम एक ही यूज कर सकते हैं आपके प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। वेल, रिमोट की बात करी जाए तो रिमोट का लुक जो है वो सेम ही है, लेकिन यहाँ पर रिमोट में कुछ चेंजेस करे गए हैं। तो बेसिकली इस बार आपको बैटरी वाला रिमोट नहीं मिलने वाला है, यहाँ पर आपको इनबिल्ट बैटरी मिलने वाली है जिसको आप C port, type C port के थ्रू चार्ज कर सकते हैं। एंड इसी के साथ आपको रिमोट के बैक में सोलर पैनल मिल जाता है। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो चार्ज कर लीजिए या फिर धूप में रख के चार्ज कर लीजिए। तो ये मुझे काफी अच्छा लगा है सोलर पैनल वाले रिमोट्स। और बाकी रिमोट का डिजाइन वगैरह वैसा ही और रिमोट जो है काफी हैंडी भी लगता है। इसके अलावा जो टीवी है ये डुअल बैंड वाईफाई के साथ आती है, ब्लूटूथ 4.2 का सपोर्ट यहाँ पर हमें देखने मिल जाता है, तीन एच डी एम आई पोर्ट, दो S D port including H D M I E R C का भी सपोर्ट मिलता है आपको। तो अगर आपके पास होम थिएटर है या फिर डॉल्बी एटमॉस वाला साउंड बार है तो आप उसके थ्रू जो है डॉल्बी एटमॉस का मजा ले सकते हैं। तो ये थे इस टीवी के डिटेल स्पेसिफिकेशंस। अब यहाँ पर हमारा सबसे इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि पिछले साल मिलने वाले मॉडल सैमसंग Q60T और इस साल के Q60A में क्या डिफरेंस है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप दोनों ही टीवीज को आमने सामने रख के कंपेयर करोगे तो सबसे पहला जो मेजर डिफरेंस आपको देखने मिलने वाला है वो है लुक्स एंड डिजाइन में। जी हाँ दोस्तों, इस साल का जो नया मॉडल है उसमें बेजल्स काफी ज्यादा थिन देखने मिलते हैं। ओवरऑल जो टीवी है वो काफी अट्रैक्टिव लगती है और टीवी की थिकनेस प्रीवियस वाले मॉडल के मुकाबले ऑलमोस्ट 40% कम हो चुकी है, जिस वजह से अगर आप इस टीवी को वॉल माउंट करते हैं तो टीवी काफ़ी अच्छी देखने लगती है और जो टीवी और वॉल के बीच में जो गैप है वो भी काफ़ी कम है। तो ओवरऑल लुक्स एंड डिजाइन में यहाँ पर आपको काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने मिलने वाली है। इस टीवी का जो टेबल स्टैंड है वो भी काफ़ी अच्छा लगता है और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल स्टैंड देखने मिलता है, यानी कि आप इन स्टैंड्स की मदद से टीवी की हाइट को एडजस्ट कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, जो कि आपको पहले वेरिएंट्स में, पहले वाले मॉडल्स में नहीं देखने मिलता है। लेकिन दोस्तों ये तो हो गई आउटर ब्यूटी के बात, लेकिन जैसे आप सभी को पता है आउटर ब्यूटी ही मैटर नहीं करती है, इंटरनल जो चीज़ें मिलती हैं वो ज़्यादा मैटर करती हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर बात करी जाए दोनों टीवीज़ की पीक्यूआई की, तो दोनों में ही आपको 3100 का पीक्यूआई देखने मिल जाता है। लेकिन आमने सामने जब आप टीवी को रख के कंपेयर करोगे तो आप देखोगे कि जो नया वाला मॉडल है उसमें ब्राइटनेस और जो कलर्स हैं वो थोड़े बेटर देखने मिलते हैं as compare to previous variant.
तो डेफिनेटली यहाँ पर जो न्यू वाला वेरिएंट है वो आपको अट्रैक्ट करेगा, बिकॉज यहाँ पर आपको पिछले साल के मुकाबले थोड़े बेटर कलर्स देखने मिलेंगे और हल्की सी ब्राइटनेस यहाँ पर आपको अच्छी देखने मिलती है। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखना, जो पुराना वाला मॉडल है उसमें जो डार्क सीन्स है वो काफी ज़्यादा डिटेल में देखने मिलते हैं, बिकॉज वहां पर हमें सेवन थाउजेंड टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशो देखने मिलता है। ब्राइटनेस भी उसकी कम नहीं है, इसके आसपास ही है, वहां पर भी आपको फोर सेवेंटी, फोर सिक्सटी निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। लेकिन एक्चुअल में अगर आप इन टीवीज को कंपेयर करोगे तो डेफिनेटली पिक्चर क्वालिटी के टर्म्स में जो थोड़ी सी जो अपर है वो यहाँ पर Q60A निकल कर आती है, लेकिन दोनों ही टीवीज काफी अच्छे हैं। वेल, इसके अलावा यहाँ पर बात करी जाए कुछ और चेंजेस की और कुछ नए फीचर्स की, तो डेफिनेटली जो न्यू वाले वेरिएंट्स हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे नए फीचर्स एड ऑन मिलते हैं। जैसे कि मैंने बताया यहाँ पर आपको OTS Lite का सपोर्ट मिलता है, क्यू सिम्फनी का सपोर्ट मिलता है, टीवी के लुक्स एंड डिजाइन पे यहाँ पर इंप्रूवमेंट करी गई है, ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन यहाँ पर आपको लेटेस्ट मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर हमें दोस्तों गेम मोड मिलता है, गेमर्स के लिए थोड़ा सा अट्रैक्टिव ऑप्शन निकल कर आ सकता है। तो इन ऑल देखा जाए तो पिछले साल के मुकाबले यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें जो है एड ऑन करके मिलती है और पिक्चर क्वालिटी भी ऑलमोस्ट उतनी ही मिलने वाली है, थोड़ी सी यहाँ पर आपको बेटर ही मिलेगी। तो मेरे हिसाब से अगर आपका बजट आपको अलाउ करता है तो आपको नया वेरिएंट ही लेना चाहिए Samsung Q60A। अगर आप नया लेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको लेटेस्ट अपडेट्स भी लॉन्ग टर्म तक मिलते रहेंगे। और इनकेस अगर आपका बजट लिमिटेड है और आप थोड़े पैसे सेव करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप लास्ट ईयर वाला मॉडल भी ले सकते हो, वो भी इस समय एक स्टिल काफी अच्छा ऑप्शन निकल कर आता है। लेकिन अगर आपको बजट की प्रॉब्लम नहीं है तो डेफिनेटली मैं रिकमेंड करूंगा कि लेटेस्ट वाला लीजिए, ये मेरे हिसाब से एक बेटर ऑप्शन निकल कर आता है। वेल दोस्तों ये थी Samsung Q60A की पूरी कहानी। उम्मीद करता हूं अब अगर आपको QLED TV लेना होगा तो आप डिसाइड कर चुके होंगे कि कौन सा लेना है। इन टीवीज की बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी अगर आपको कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, मुझे Instagram पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। वीडियो पसंद आया, वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।